दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी टाइम में तो दोस्तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक जुरूर कीजिएगा शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा तो दोस्तो जैसे मैंने आपको कल अलफाबेटिकल सी की नंबरिंग याद करवाने का बहुत इजी तरीका बताया था वैसे ही मैं आपको रिवर्स का भी अच्छे से बताने वाली हूं तो प्लीज आप इसको नोट कर लीजिएगा और ध्यान से देखिएगा जैसे यह मैंने लिख लिया हुआ है अलफाबेटिकल एम तक एम के बाद यह रिवर्स में लिख लिया हुआ है जैसे आपको पता है फर्स्ट बर्ड है ए और लास्ट है जैड तो यह तो जैड का होगा ना रिवर्स तो इसको हम कैसे याद रखेंगे अगर हम इसमें चोटा से डाल देंगे तो यह बन जाता है आज तो यह हो गया आज इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं जैसे वी और बाई इसमें हम ओ डाल दें तो यह बन जाता है बॉय ऐसे अगर हमको बी आ जाता है उसका रिवर्स देखना है तो हम सीधा सा देखेंगे बॉय तो लास्ट वाला बाई उसका रिवर्स आ जाएगा ऐसे ही अगर हम C में इसके बाद I डाल देंगे तो 6 अगर हमें C आ गया तो उसका reverse देखेंगे तो पता चल जाएगा कि X उसका reverse है तो ऐसे ही D के अगर इदर E डाल देंगे तो ड्यू बन जाएगा अगर आपको D आता है तो उसका reverse पूछा हुआ है तो W आपको पता चल जाएगा कि उसका reverse है तो EV को हम याद रख सकते हैं EVM मशीन यह तो नाम आप सब भी ने सुना ही होगा तो इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं EVM मशीन अगर हम इसमें L डाल दें तो यह बंडिया फ्लू इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं फ्लू जीटी को हम जैसे ग्रेट होता है न उसको भी हम शॉर्ट फॉर्म में जीटी लिखते हैं और जीटी रोड भी होता है तो आप इसमें से कोई भी एक चीज़ याद कर लेंगे तो आपको याद रहेगा की इसका रीवस्ट क्या होगा एक चेश का क्या होता है अपство इसको आइसे याद रख सकते हैं बहुत इजली आपको याद रह जाता है लेकिट है इसका होगा इंडियन रेल्वे यह तो आप सबी ने सुना ही है IR मतलब इंडियन रेल्वे आगे आता है जे क्यू जोकर जे फर जोकर क्यू फर क्यून यह आगया जोकर क्यून यह आपको बहुत इसली से याद रह जाता है ओके दोस्तों और के पी आप सबी ने तो पीके मूँ भी देखी होगी पीके तो आप सबी ने देखी ही होगी आमीर खान की तो आप देखिए अगर आप पीके याद रखेंगे तो मतलब के का रिवस पी का रिवस के ओके दोस्तों अगर ल ओ है तो लियो लियो से आप याद रख सकते हैं लियो तो आपने बहुत वार वर्ड सुना होगा लियो तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं राशी फर्ग में भी आता है लियो तो आप इसको याद रख सकते हैं दोस्तों तो MN को कैसे याद रख सकते हैं इसमें ए डाल दे तो man आप इसको ऐसे man याद रख सकते हैं दोस्तों ये बहुत easy सी tricks है जिसे हमें reverse भी बहुत easily याद हो जाता है जैसे दोस्तों अगर एक दो बार पढ़ेंगे तो याद नहीं हो पाएगा लेकिन अगर हम इसको revise करेंगे अच्छे से तो ये हमें बहुत easily से याद हो जाएगा कि किसका क्या reverse आता है तो दोस्तों आज का हमारा ये concept यहीं पर खतम होता है कल मैं आपको कुछ और new topic करवाओंगी दोस्तों तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज लाइक जुरूर कीजेगा और आप comment में बताईए कि मैं आपको कौन सा topic करवाओंगी दोस्तों बाई बाई अपना ध्यान रखेगा